जय गुरु जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम नया सत्संग वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए और फिर आप गुरु की महिमा और उनके अनेकों चमत्कारों के बारे में सुने, वो भी संगत की जुबानी। जय गुरु जी आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूंगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें। चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिख कर या फिर Audio Record करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी लुधियाना पंजाब से हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में हम सब सुनते हैं। बहुत ही आश्चर्यजनक सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। जैसा आंटी जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर करा है वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। सारी संगत को जय गुरुजी। मैं अपना ये पांचवा सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। जैसे कि आज गुरुवार है, गुरु का बार है और मैं अपने गुरु को शत शत प्रणाम करती हूँ, उनको चरणों में माथा टेकती हूँ और उनसे आज्ञा मांगती हूँ कि मुझे ये सत्संग शेयर करने के लिए ब्लेस करें और जो भी बुलवाएं वो अपने आशीर्वाद से मैं बोलूँ, वो सारा संगत को भी उसमें मदद मिले और मैं अपने मन की बातें भी शेयर कर सकूँ। और सबसे पहले तो मैं शुक्राना करती हूँ गुरुजी आपका, जो आपने मुझे अपने मंदिर डूगरी मंदिर आने का मौका दिया। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। बड़ा मन था कि हम डूगरी मंदिर जाएंगे और जिस दिन हम डूगरी मंदिर गए उस दिन मन बहुत खुश हुआ। ऐसा लग रहा था कि गुरुजी ने हम हमको घर से ही साथ साथ ले जाना शुरू कर दिया। इतनी तितलियां मिली सफ़ेद चोले में, बार बार हमारी गाड़ी के शीशे के आगे आती, कोई जाती, कोई लेफ्ट से कोई राइट से, और पूरा रास्ता ऐसे लग रहा था कि जैसे फूलों की बरखा नहीं होती है, ऐसे जो तितलियां वहाँ मंडरा रही थी। और जब हम वहाँ पहुँचे बहुत भीड़ थी, गुरु जी की संगत अनंतम संगत थी और हमने अपनी गाड़ी बड़ी मुश्किल से पार्क की और उसके बाद और वहाँ बड़ी अच्छी जगह पे हमें लोकेशन मिली वहाँ पे खड़ी करने के लिए। और उसके बाद हम पैदल, मैं और मेरे अंकल जी संगत के साथ जा रहे थे।
और देखा तो इतनी बड़ी लाइनें थी और मैंने एक गलती की कि मैंने कोशिश की कि लाइन से आगे बीच में जाने की, पर अंक सेवादार अंकल जी ने मुझे रोक दिया। इसके लिए मैं अपनी गलती मानती हूँ गुरुजी, मुझे पता नहीं था वहाँ का सिस्टम। और हम लाइनों आगे आगे जा रहे थे और जैसे अलग अलग कैबिन बने हुए थे, एक दो कैबिन में संगत पैदल जा रही थी, फिर तीसरे में उनको बिठा देते थे, संगत की रेस्ट हो जाती थी और वहाँ पे जल प्रसाद, चाय प्रसाद दिया जाता था। और फिर जब सभी संगत वहाँ से प्रसाद ले लेती और फिर उनको आगे लाइनों में चला दिया जाता। और ये सिस्टम मुझे बहुत पसंद आया, ऐसे संगत को भी रेस्ट मिल जाती थी और थकावट भी नहीं होती थी। और आगे फिर हम फिर आगे लाइनों में गए, वहाँ पे भी देखा कि एक इतनी लंबी लाइन थी जो कॉरिडोर था लंबा वाला, और उसमें आगे जाकर फिर पीछे वहीं से स्टार्ट हो जाते थे, फिर यू टर्न वहाँ पे गए और फिर आगे अगले कैबिन में हमको सबको बिठाया गया, वहाँ पे भी रेस्ट हुआ सभी संगत का। साथ साथ में बहुत गुरबानी चल रही थी, स्पीकर में बहुत अच्छा लग रहा था। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे थे वैसे वैसे ही जो भजन थे वहाँ पे वैसे ही चल रहे थे और ऐसे हमें आगे बढ़ने का मौका मिला और गुरु जी के मंदिर में पहुंचे, वहाँ माथा टेका और मैं एक अपना लोटा भी लेके गई थी और गुरु जी से लोटा ब्लेस करवाया और उसके बाद हमने बहुत अच्छे से गुरु जी के दर्शन किए, उनकी ब्लेसिंग्स ली और मन बहुत अति प्रसन्न हुआ। और वहाँ पे गुरु नानक देव जी की और श्री गुरु गोबिंद सिंह जी का भी स्वरूप लगा हुआ था, उनको भी हमने माथा टेका। और उसके के बाद हम वापस सेवादारों की मदद से उन्होंने बोला कि आप अब लंगर प्रसाद के लिए जाएं और वहाँ पे हमें लंगर प्रसाद मिला। और बहुत से सेवादार ऐसे थे जो हमें पर्सनली भी जानते थे। और उसके बाद हमें लंगर प्रसाद करने के लिए बिठाया गया और साथ में हमें जैसे मैं और मेरे अंकल जी थे और साथ में एक आंटी जी और एक अंकल जी, उनके साथ हमने लंगर शेयर किया। लंगर इतना ब्लेस्ड था, इतना स्वादी था, दिल तो करता था कि एक प्लेट और ले लें। और हमने लंगर शेयर किया। दो बाउल्स में जो प्रसाद था, एक प्रसाद की कटोरी उन्होंने ले ली एक साइड से और एक साइड से मैंने और मेरे अंकल जी ने ले लिए प्रसाद। बहुत ही स्वाद था, उसके लिए शुक्राना गुरु का, बहुत बहुत अनंतम शुक्राना। और उसके बाद क्या हुआ कि जब हम लाइनों में लगे हुए थे, वापस आ रहे थे, तो एक आंटी जी ने पर्स में से स्वरूप निकाले, पॉकेट स्वरूप थे, और मेरे अंकल जी को पकड़ा दिया। और जब मैंने मांगा तो वो कहती कि मेरे पास से ख़त्म हो गए, पर उसके लिए भी शुक्राना किया कि मेरे अंकल जी को गुरुजी का स्वरूप मिल गया। और फिर आगे चल के एक और अंकल जी जो हमारे पड़ोस में रहते हैं वो मिले, सेवादार थे, और उनको हमने नमन किया और उनसे मैंने रिक्वेस्ट की अगर है स्वरूप तो आप मुझे भी दे दो। तो उन्होंने अपनी पॉकेट से मुझे एक पॉकेट स्वरूप निकाल के दे दिया। अनंतम शुक्राना गुरुपा। के पहले गुरु जी जी के मुझे बहुत मैसेज आ रहे थे कई दिनों से, कुड़िए तू अपने पर्स में पॉकेट स्वरूप रखा कर। मैंने शुक्राना किया गुरु जी जब आप मेरे को पॉकेट स्वरूप देगे दोगे तो मैं रखूंगी, जरूर रखूंगी, आपका जब ब्लेसिंग मुझे मिलेंगी आपकी। तो ऐसे ही गुरुजी ने मुझे पॉकेट स्वरूप दिया। एक पॉकेट स्वरूप मैंने अपने मंदिर में सजा के रख लिया संगत जी, और एक पॉकेट स्वरूप अब मैं अपने पर्स में रखती हूँ। के लिए अनंतम शुक्राना गुरुपा। आप हमेशा अगर स्वरूप रखने में मेरे से कोई भी गलती हो गई तो गुरुपा मेरे को जरूर आगाह कर दें कि कोई गलती ना हो। कोशिश करती हूँ पर मेरे से इतनी सेवा नहीं हो पाती गुरुजी, इसके लिए मेरे से मैं आपसे क्षमा याचना करती हूँ। चाय प्रसाद देती हूँ, कभी कभी भूल जाती हूँ या रख नहीं पाती हूँ। अभी लंगर प्रसाद बोल रहे थे कि लंगर प्रसाद बनाओ, अब मैं समय निकाल के लंगर प्रसाद भी बनाऊंगी। गुरुपा कई दिन से सेहत नहीं ठीक है, मेरे से प्रॉपर ही काम नहीं हो रहा है, इसके लिए आप मुझे ब्लेस करो, आशीर्वाद दो। अगर कोई गलती हो तो मैं आपसे क्षमा याचना करती हूँ। आप लोटा जो हमने ब्लेस करवाया था, अब वो भी मैं गुरु जी के स्वरूप के पास रोज भर के रख देते हैं और सुबह मैं और मेरे अंकल जी उसमें से जल लेते हैं और रात को फिर वही लोटे से जल लेके वापस मैं उसको साफ करके फिर भर के रख देती हूँ। इसके लिए शुक्राना गुरुपा आपका। मुझे उम्मीद है कि इस लोटे के जल से हमारे जो कष्ट हैं बहुत दूर होंगे और कर्म भी कटेंगे। इसके लिए आपका शुक्राना गुरुपा। बहुत इजी जो तरीके हैं गुरुजी ने हमारे लिए, हमारे कर्म काटने के लिए, कष्ट काटने के लिए इतने अच्छे तरीके और सौखे तरीके से हमें गाइड करते हैं, उसके लिए अंतिम शुक्राना। हम हमें घर से भी नहीं कहीं जाना पड़ता, पर आप गुरुजी कृपा करो, हमको ब्लेस करो कि हम जैसे आपके सत्संग आते हैं, जैसे जैसे हमें कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो हम उसके अकॉर्डिंग जो आपकी आज्ञा मान सकें, आपका हुक्म मान सकें। जो सत्संग है गुरु जी के, जब जो हम यूट्यूब पे सुनते हैं, मैं तो उनको 101% मानती हूँ संगत जी। इतने सच्चे होते हैं, इतने ट्रू होते हैं, ऐसा लगता है कि हमारे घर की ही कोई प्रॉब्लम शेयर की जा रही है और उसी का सल्यूशन बताया जा रहा है उसमें। और हमें देखो, अब सभी संगत बताती हैं कि घर में निगेटिविटी है और आपके घर में कुछ किया कराया है, मन किया है, मन क्रिया करवाई गई है, तंत्र क्रिया है, तो हम सबको यही प्रॉब्लम आ रही है। और जो उसमें चीज़ें बताई जाती हैं कि आप घर में ये पड़ा है, काला धागा पड़ा है, लाल धागा पड़ा है या कोई और चीज़ पड़ी है, तो बिल्कुल वही चीज़ हमें मिल जाती है। गुरुजी शुक्राना गुरुपा, आपका ऐसे ही जो गाइडेंस आपकी हमारे साथ बनी रहे गुरुपा। आप हमें मार्गदर्शन करते हैं, जो बुरी चीज़ें हैं हमें नहीं पता है हम कौन लोग हैं, क्या करते हैं, हम अपने समझ के उन पर विश्वास करते हैं, पर वो है कि हमारे पीठ पीछे हमारे छुरे घूम रहे हैं। तो मुझे सब आप ही ठीक कर सकते हो, हम कुछ नहीं कर सकते। अगर हम बोलते हैं गुरु जी का हुक्म है कि आपने कुछ नहीं कहना उनको, आप उनकी बददुआ नहीं लेनी है आपने उन लोगों की, तो गुरुपा जैसे आपका हो हम चुपचाप देख लेते हैं, पता चल जाता है कि वो लोग गलत हैं, पर हम हम कुछ नहीं कर पाते। पर प, मुझे पता है मेरा गुरु बहुत बड़े हैं, मेरे गुरुजी वो सब कष्ट जो वो है बहुत कष्ट काट दिए हैं, बहुत पॉजिटिविटी आ रही है घर में। और मेरे में तो इतनी पॉजिटिविटी आई है कि संगत जी मैं बता ही नहीं सकती, इतनी टॉलरेंस आई है, इतनी सुकून मन को मिलता है। लापरवाही हो गई है कि कोई कुछ करी जाए हमें कुछ नहीं फर्क पड़ता। हम अपने मन में गुरु जी का जो सिमरन करते रहते हैं, गुरु जी के भजन सुनते रहते हैं, गुरु जी के जो सत्संग आते हैं, मैं तो जब भी मौका मिलता है वो दिन रात, कभी कभी तो रात को ग्यारह बारह बजे तक मैं यूट्यूब पे उनके सत्संग ही सुनती रहती हूँ, उनका शुक्राना करती रहती हूँ। पता नहीं गुरु जी कौन से कष्ट हैं जो हमारे काटे जा रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि कुड़िए जश्न मनाने की तैयारी कर ले, अब तेरे घर में शहद की वर्षा होगी, बड़े सत्संग की तैयारी कर ले, बहुत संगत तेरे घर पे आएगी। जैसे आपका हुक्म गुरु जी, गुरुपा, आप जैसे जैसे करवाओगे हम करते जाएंगे। आपका अनंतम शुक्राना गुरुपा इसके लिए। और मेरे गुरु जो गुरुजी मेरे जो अंकल हैं वो भी मानते हैं, उनको भी एक दो सत्संग ऐसे मिले हैं जो बिल्कुल ऐसा लगता है कि वो उनके लिए ही थे, और वो इस चीज़ को मानते हैं। और वो भी आपके जो मैसेज आते हैं इंस्टा पे, वो पहले पूछते हैं तो कि तुमको क्या मैसेज आया और मेरे को ये मैसेज मिला है, तो वो भी आपको मानते हैं। गुरुपा बच्चों को भी ब्लेस कीजिए कि वो भी आपका आशीर्वाद लेते रहें, रोज आपके दर्शन करें, आपको नमन करें और उनका विश्वास आप पर बने और उनका जो ब्लेसिंग्स हैं, जो विदेश में बैठे हैं बच्चे, उनको आपकी ब्लेसिंग्स मिलती रहें। और सत्संग में एक मेरे मन में दुविधा थी, मैंने गुरुजी का स्वरूप जो घर में रखा है, जिसने रखा है मंदिर में, उनको अच्छी तरह से, तो उस दिन से मैं इतने फूल लेके आती हूँ गुलाब के, पूरा जो मंदिर है फूलों से सजा देती हूँ। और दूसरे दिन वो शाम को जो सूखे फूल तो उठाते हैं, तो मेरे मन में ये दुविधा थी कि मैं उन फूलों का क्या करूँ। तो आज एक सत्संग सुन रही थी जिसमें आंटी जी का सत्संग बता रही थी कि जो पुरानी संगत थी जो गुरु जी के पास बैठी थी, उनको गुरु जी ने किसी बात के लिए अपने जो किसी संगत ने उनको फूलों की माला अर्पण की थी, वो उन्होंने उनको भेंट की और बोला कि आप ये माला पानी में डाल के उस जल से आप नहा लेना और फूलों को जल प्रवाह कर देना। तो इससे मैं, मुझे संकेत मिला कि मैं इन फूलों को उठाऊं और जल में डालूं। जल जो है वो नहाने के लिए यूज़ करें, हम घर में छींटा भी दे सकते हैं या पी सकते हैं, और जो फूल है वो मैं जल प्रवाह करवा दूंगी। इसके लिए अनंतम शुक्राना, आपने मेरी दुविधा गुरुजी बहुत दूर की, उसके लिए अनंतम शुक्राना गुरुपा। और भी बहुत सारी संगत जी ऐसे सत्संग है, जब हम डूगरी मंदिर में लाइनों में लगे हुए थे ना, तो वहां पे तितलियां तो रास्ते में मिली ही सफेद वाली, वहां पे एक तितली बहुत ही अच्छे से येलोइश चोले में, ब्लैक येलोइश तितली, जो बार बार पंडाल के अंदर ऐसे संगत पे अपने घूम रही थी, जैसे एक ड्रोन नहीं घूमता, वीडियो बना रहे होते हैं ड्रोन घूमा, तो ऐसे ही वो सारे पंडाल में कभी किसी के पंडाल में चली जाती, कभी किसी में चली जाती। तो हमने शुक्राना किया, गुरुजी आप हमें ब्लेसिंग आप सारी संगत को दे रहे हो, इसके लिए शुक्राना आपका। और इतने सफेद कबूतर, इस उस दिन से पहले मैंने कभी सफेद जो कबूतर है वो नहीं देखा था, और इतने कबूतर ऐसे उड़ रहे थे, आकाश में उड़ारियां लगा रहे थे जैसे कोई फूलों की वर्षा हो रही हो। तो इसके लिए अनंतम शुक्राना। इससे पता चलता है कि गुरुजी ने हमें बहुत ब्लेस किया और उनकी अनंतम जो ब्लेसिंग थी हमें मिली, उसके लिए आपका गुरुजी बहुत बहुत अनंतम अनंतम शुक्राना। और ये जो डूगरी मंदिर की मेरी जर्नी थी बहुत अच्छी रही, मेरा मन और मेरी आत्मा बहुत तृप्त हुई। आगे भी गुरु बाप आपसे विनती है कि आप हमें जल्द ही बड़े मंदिर भी बुलाओगे, वहां पे भी हमें बुलाकर ब्लेस करोगे, जो कष्ट है हमारे वो दूर होंगे, हम आपके चरणों में आएंगे, नमन करेंगे और हमें जो आध्यात्मिक मार्गदर्शन है वो भी होगा और हमारा मन है जो सिमरन में लगे, ऐसी आप ब्लेसिंग दो हमें। और इसके अलावा बहुत सत्संग है, गुरु जी के मैसेज आए थे कि अब नवरात्रि शुरू हो रहे हैं, मैं और माता रानी आपको ब्लेस करने आएंगे, आपके जो कष्ट हैं जो कर्म है माता रानी और मैं मिलकर दूर करेंगे। जी बिल्कुल सच है संगत जी। उसके बाद दूसरे दिन हमें अपने जो कुलदेवी हैं सती माता हैं, वहां पे मुझे जाने का मौका मिला और जहां वहां जाकर हमने माथा टेका। साल बाद वहां पे मेला लगता है तो हम वहां गए और माता रानी के चरणों में जो भेंटा थी वो चढ़ाई और उनको माथा टेका। और रास्ते में इतनी ब्लेसिंग्स मिली गुरुजी की, तितलियां का दिखाई देना, बार बार triple seven triple seven triple eight triple three जैसी गाड़ियां का मिलना, और ये सभी संकेत करते हैं कि गुरुजी और माता रानी ने हमें बहुत ब्लेस किया। इसके लिए अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना। और उसके बाद मैं एक सत्संग सुन रही थी जिसमें दो तीन दिन की बात है कि जिसमें ये बात बताई गई थी कि रात को मेरे स्वरूप के आगे से एक चीज हटा दे कुड़िए। और जब मैंने सत्संग सुना तो उसमें बोला गया था कि मेरे कि तुम्हारे मंदिर में मेरे स्वरूप के आगे एक काली मूर्ति पड़ी है। तो मैंने देखा मंदिर में तो सच में संगत जी एक मैं ना बहुत अच्छी नंदी जी की छोटी सी मूर्ति लेके आई थी, ताकि मैं शिवलिंग के पास जो छोटा सा शिवलिंग है जो उस पे मेरे अंकल जी रोज जल चढ़ाते हैं उनके पास रख दी थी मैंने। पता नहीं मुझे मैंने ठीक किया था कि नहीं, पर जब मुझे पता चला सत्संग में कि वो काली मूर्ति है और मैंने वो हटा दी संगत जी। इसके लिए शुक्राना गुरुपा, अगर कोई गलती हुई हो तो मेरे को माफ कर देना गुरुपा। मैंने आपका स्वरूप मंदिर में रखा है, तो कल एक सत्संग में भी बोल रहे थे कि आपने मेरा स्वरूप सही दिशा में नहीं रखा है। मैंने अभी थोड़ा सही करके तो रख दिया है गुरुजी, पर अब पता नहीं आप मुझे संकेत दें कि जी अब सही है कि नहीं, कोई गलती हुई हो आपको मंदिर में जो आपका स्वरूप रखने में, तो प्लीज़ आप मेरे को आगाह करें, मुझे मार्गदर्शन करें कि मैं वो सही कर सकूं। अगर कोई मेरे से गलती होती है तो गुरुपा मुझे इतनी अगर कहते हैं तू मेरी जो मन कम अकल वाली कुड़ी है, तो मुझे सच में गुरुपा नहीं सूझता है कि मैं क्या करूं। तो प्लीज़ आपसे विनती है कि मुझे ऐसी संगत से मिलाइए, ऐसे मेरा मार्गदर्शन करे कि मैं वो सारा कुछ जो पूरे विधि पूर्वक पूरे ढंग से मैं सारी जो क्रियाएं हैं पूजा की वो पूरे कर सकूं। और इसके लिए आपका मैं अनंतम अनंतम शुक्राना करती हूँ। और उसके बाद गुरुजी सुखमनी साहब का पाठ करने के लिए भी बताते हैं, जपजी साहब का पाठ करने को बताते हूँ। तो गुरुजी मैं सुबह जपजी साहब का पाठ तो कर लेती हूँ, पर सुखमनी साहब का पाठ मैंने नहीं किया अभी, उसके लिए मैं क्षमा याचना करती हूँ गुरुपा। उसके लिए लंबा समय चाहिए होता है और सुबह मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है, तो इसके कारण मैं नहीं कर पा रही हूँ। इसके लिए क्षमा याचना कर दो, आप कृपा करो। और एक मंत्र बो, बोलने के लिए कहते हैं गुरुजी कि मैं तुम्हारे सुहाग की रक्षा कर रहा हूँ, मैं हमेशा उनके साथ रहता हूँ। इसके लिए आपका शुक्राना गुरुपा। आप कृपा करें उन पर भी, उनको भी सद्बुद्धि दें, उनको भी उनकी रक्षा करें, उनको उनका मार्ग वो बहुत भोले हैं, लोगों की बातों में आ जाते हैं, पर लोग हैं कि रिश्तेदार हैं कि जो वो उनका फ़ायदा ज़्यादा लेते हैं और उनको जब ज़रूरत पड़ती है तो कोई सहायता नहीं मिलती इसके लिए। पर मेरे गुरुपा हैं, अब मुझे कोई चिंता नहीं है, वो उनके साथ हैं। और जो मंत्र है, कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे बम भवानी च सैतम नमामि। मंत्र है, मैं पूजा के बाद करती हूँ सुबह जब या शाम को जब आपकी जोत करते हैं, मंदिर में मैं जोत करती हूँ, उसके बाद ये मंत्र मैं कभी कभार भूल भी जाती हूँ, पर मुझे पता है आप अपनी बच्ची को क्षमा कर देंगी। इसके लिए आपका अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। और इसके अलावा भी जब से गुरु जी से जुड़े हैं, अब मुझे बहुत ही ट्रिपल सेवन की गाड़ियाँ मिलना, जब घर से निकलते हैं ओम के दर्शन होना। एक दिन मेरे को मैसेज आया, कुड़िए मैं तेरे को ओम रूप में दर्शन दूंगा। और दूसरे दिन जब मैं सुबह वॉक के लिए गई तो क्या देखती हूँ कि साथ वाली जो हमारी कोठी है उसके ऊपर बहुत बड़े आकार में ओम लिखा हुआ मिला, जो मैंने पहले कभी ध्यान नहीं दिया। तो अचानक से मेरा ध्यान वहां पे गया, तो मैंने शुक्राना किया कि गुरुजी आपने मुझे बोला था कि मैं आपको ओम रूप में दर्शन दूंगा। इसके लिए आपका अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। आप ऐसे ही अपनी कृपा दृष्टि मेरे पे बनाए रखें। मैंने पहले भी दो सत्संग में अपनी जर्नी शेयर की थी गुरुजी के साथ। मेरे दो सत्संग तो शेयर हो चुके हैं। इसके लिए सोनू अंकल जी आपका बहुत बहुत शुक्राना, जो आप इतनी बड़ी सेवा संभाल रहे हो। और बहुत मुश्किल है इतना समय निकालना किसी के लिए आजकल के बिजी शेड्यूल में। गुरुजी आपको, आपकी फैमिली को ब्लेस करें। शुक्राना करती हूँ मैं आपका भी, और मुझे उम्मीद है कि आप आगे भी जो मैं सत्संग भेज रही हूँ आप ये भी शेयर करोगे। आप इसके लिए शुक्राना करती हूँ। और जो भी कोई भी दुविधा है हमें होती है, गुरुजी आप हमें समय समय पे जरूर जो है बताते रहना, आगे इसी तरह हमारा मार्गदर्शन करते रहना गुरुजी। संगत जी अगर सत्संग करते समय मेरे से कोई भी कुछ भी तेजी से या गलती से गलत बोला गया हो तो मैं गुरुजी आपसे, संगत जी आपसे क्षमा याचना करती हूँ हाथ छोड़कर। और आप सबका बहुत बहुत शुक्राना, शुक्रिया। हाँ गुरुजी आपका भी अनंतम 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 शुक्राना मेरे गुरु पा। आपकी धी है जो, आपकी धी है जो आप, मैं आपकी कुड़ी हूँ, मुझे पता है आप मेरे पे आप ऐसे ही ब्लेसिंग अपनी बरसाते रहना गुरुपा।
आपसे बेनती है कि आप ऐसी कृपा करें कि मैं जब चाहूँ आपके दर्शन कर सकूँ। अपनी धी अपने प्यो नूं मिलन ਲਈ हमेशा तत्पर रहंदी है। सो कृपा करना गुरुपा गुरुपा जब मेरा मन करे मैं आपसे बात कर सकूं, आपके दर्शन कर सकूं, आपसे बातें कर सकूं, जैसे जैसे भी आपको ठीक लगे मेरे को दर्शन देना। अगर मेरे कर्म अच्छे हैं तो आप जरूर करेंगे ऐसी कृपा मेरे पर भी। और इसके साथ ही मैं अपने सत्संग को विराम देती हूँ। गुरुपा अपने गुरु जी को मैं कोटिन कोट धन्यवाद करती हूँ, कोटिन कोट नमस्कार करती हूँ। शुक्राना गुरुपा, शुक्राना संगत जी। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, धन धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी, जय गुरु जी।
संगत जी, आज हम आपको श्री रुद्र संहिता का द्वितीय खंड का पैंतीसवां अध्याय पढ़कर नहीं सुना पाएंगे। वो आप सब रविवार या सोमवार से सुनेंगे। जब तक आप गुरु जी के सत्संग सुनते रहें और गुरु जी का मंत्र जाप करते रहें। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ जरूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।